हाँ जी, आ गए हैं हम वैष्णो देवी की यात्रा पूरी करके। तो सबसे पहले मैंने आते ही कपड़े धोकर घर के सारे काम निपटा लिए, आटा गूंद लिया और आलू को भी मैंने चीर लिया। वैसे तो हलवा और पूरी और चने का भोग लगता है, वो मैं शाम को लगाऊँगी क्योंकि सुबह बड़ी भागम भाग हो रही है। तो मैंने आलू और आटा लगा के रख लिया, प्रसाद चेक कर रही हूँ, इसे भी देना है। तो मैं सारी चीज़ों को निकाल कर बिल्कुल साफ़ करके एक पैकेट बना लूँगी और सब दे देंगे। और इस बार तो हमने कुछ अलग ही किया है, प्रसाद को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए एक छोटे छोटे से जो बॉक्स आते हैं वही ले लिए थे, जो देने में आसानी भी हो और देखने में सुंदर भी लगे। तो ये लोग खा भी लेते हैं, वरना सोचते हैं कि पता नहीं क्या दिया है। तो साथ में मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए थे जिसमें एप्रिकॉट था, बादाम थे और अखरोट थे। अखरोट फेमस होते हैं वहाँ के, लेकिन दिखाते कुछ हैं, दे कुछ देते हैं। तो इसलिए इस बार मैंने सारे ओपन वाले ही लिए हैं कि जिसे मतलब वेस्ट ना हो कुछ भी। तो वो ले लिया, इस तरीके के बॉक्स ले लिए। और इसे भी मैं निकाल के इसलिए निकाल रही हूँ क्योंकि ये हस्बैंड आज लेकर ही जाएंगे अपनी कंपनी में और ये आज डिस्ट्रीब्यूट हो ही जाएंगे। तो ये भी मैंने निकाल कर अलग रख दिया और मैं अपने पास में जो आंटी हैं उनके लिए मैं प्लेट में अलग से बनाऊँगी जो। और साथ में मेरा बेटा भी रो रहा था तो मैंने उसको थोड़ा सा एप्रिकॉट दिया, वो इतने में ही खुश हो गया। इसकी अच्छी बात ये है कि बड़ी जल्दी मान जाता है। तो मैंने पाँच एप्रिकॉट और थोड़े से बादाम और अखरोट लिए हैं, वो दे देंगे। मेन प्रसाद जो है, जो वहाँ से मिलता है, जो मुरमुरों का होता है वही होता है, और ये पैकेट में जो आता है ये भी मैं इनको दूंगी, साथ में एक बैंड दे देंगे। और मेन प्रसाद तो यही है, ये लगाया, वो उसे मैंने निकाल के रख दिया। इधर धनिया और आलू मैंने सब कुछ तैयारियां की थी। अब मैं इसको तेल में फ्राई कर दूंगी आलू को। आलू के पराठे बना रही हूँ, मसाला आलू पराठा। काफ़ी टाइम हो गया था, मतलब दो से तीन दिन हो चुके थे। मतलब टेस्टी सा खाना तो मिलता ही है वहाँ पर, लेकिन घर के खाने की बात ही कुछ और है। तो हमने, मैंने यही किया। और बस ये आलू जब तक ठंडे होंगे तब तक मैं प्रसाद भी दे दूँगी। और बस फिर आएगी इन पराठों को सेकने की बारी। पराठे सेकने के बाद तो वैसे बाकी बहुत टेस्टी लग रहे थे। तो मैंने ये आलू को बिल्कुल ठंडा हो गया तो मैं इसको भी ना थोड़े थोड़ी लोई लेकर अच्छे से बेल कर इनके बन जाएंगे पराठे। हाँ, तवे को ना अगर नॉन स्टिक ही यूज़ करना, लोहे के तवे को, तो उस पर थोड़ा सा ऑयल डाल के ना टिश्यू पेपर से साफ़ कर दीजिए, बिल्कुल नॉन स्टिकी की तरह काम करेगा आपका तवा। और रोटियां और पराठे जो भी बनाएंगे ना बहुत ही अच्छा बनेगा। तो इसी तरीके से सारे पराठे बनाने के बाद मैं निकाल लूँगी। और इस पे आती है अब लास्ट में थोड़ा सा बटर लगाने की बारी। वैसे मैंने ये देसी घी में बनाए थे पराठे, अब दही और अचार के साथ इसको एंजॉय करें। हलवा और पूरी का भोग लगाना है, वो मैं शाम को लगाऊंगी क्योंकि बड़ी भागम भाग हो रही है और आज है एकादशी, तो फिर तो पूजा होनी बनती है। तो चलिए बाय बाय।